तो इस Video का टॉपिक है creating and publishing blogs. So hello guys, it's Abhijeet, you watching Twisty Tech YouTube channel. So without wasting any more time, let's get started.
Blog किसे कहते हैं? सो बेसिकली ब्लॉग इंटरनेट का एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पे आप अपने ओपिनियंस, रिव्यूज़, न्यूज़ एक्सेट्रा जैसी चीज़ें अपलोड कर सकते हैं। व्लॉग वर्सेस ब्लॉग, अब इन दोनों वर्ड्स में लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते, बट मैं आपको बता देता हूँ। तो वी एल ओ जी वाला व्लॉग में बेसिकली आप अपने ओपिनियंस वीडियो के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने यूट्यूब पे ऐसे काफ़ी सारे videos देखे होंगे जिनमें लोग कहीं भी, भी अगर ट्रैवल करने जाते हैं तो वीडियो शूट करके आपको उसके बारे में बताते हैं, तो वो हो गया व्लॉग। एंड बी एल ओ जी, तो ब्लॉग में बेसिकली आप अपनी एक ब्लॉगिंग साइट बनाते हैं जहां पे आप कुछ भी लिख के पोस्ट करते हैं। वैसे तो काफ़ी सारी कंपनीज ब्लॉगिंग साइट फ्री में क्रिएट करने का ऑफर देती है, जैसे कि WordPress dot com, Blogger dot com, blog dot com, Blogsome dot com etcetera. But इस Video में स्पेसिफिकली मैं Blogger की साइट पे आपको ब्लॉग्स क्रिएट करके बताऊंगा। Blogger एक सर्विस है जो कि गूगल के द्वारा प्रोवाइड की जाती है, तो आप इस पर भी रिलाई कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको कोई सा भी वेब ब्राउज़र ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है Blogger। आपको इस Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी जहाँ से आप इस वेबसाइट को जो भी मैंने ओपन किया है उसे डायरेक्टली एसेस कर सकते हैं। यहाँ पे आना है, क्रिएट योर ब्लॉग पे आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाएगा कि आप कोई भी अपना गूगल अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए। पॉइंट टू बी नोटेड, तो क्योंकि ये गूगल की सर्विस है तो आपके पास एक गूगल अकाउंट होना ही चाहिए। तो यहाँ पे मैं कोई सा भी एक गूगल अकाउंट सेलेक्ट करके नेक्स्ट स्टेप पे मूव ऑन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है choose a name for your blog, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ सैम्पल ब्लॉग। ओके, then यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे बोला जा रहा है एड्रेस। आप अपनी साइट के लिए अपने हिसाब से एक अच्छा सा एड्रेस सोच लीजिएगा। मे बी यहाँ पे आपको दिखा सकता है कि वो ऑलरेडी एग्जिस्ट हो, तो आप उसमें कुछ ना कुछ हल्का सा चेंज करके, जैसे कुछ नंबर्स लगा के आप उसे एक वेब पेज के तौर पे क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ sample by Abhijeet. Okay, then यहाँ पे दिखा रहा है sorry this blog address is not available, तो यहाँ पे मैं वन लगा देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं this blog address is available. And blog address select कर लेने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना। पूछा जा रहा है डिस्प्ले नेम, मतलब आपकी साइट जो ब्लॉगिंग साइट बनने वाली है उसका क्या नेम आप दिखाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने डिस्प्ले नेम पे डाल दिया Blogger सैम्पल। अब यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करते हैं। बस इतना ही स्टेप आपको फॉलो करना है बिल्कुल सही से। आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे सैम्पल ब्लॉग क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है नो पोस्ट। अब आपको पोस्ट कैसे क्रिएट करना है, तो यहाँ पे प्लस वाला एक आइकन देखने को मिल जाता है, आप उस पर क्लिक करके पोस्ट कर सकते हैं।
या फिर आप चाहे तो यहाँ पे मेन्यू पे आके भी यहाँ पे भी न्यू पोस्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप यहाँ से भी क्लिक करके क्रिएट पोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। आप चाहे तो अपने हिसाब से अपनी साइट को जितना ज़्यादा मॉडिफाई कर सके उतना ज़्यादा बेटर लगेगा देखने में। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप इस वेबसाइट को अपने स्मार्टफोन में स्पेसिफिकली ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको डेस्कटॉप साइट ज़रूर से इनेबल कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जैसा कि डेस्कटॉप साइट इनेबल हो चुके हैं और यहाँ पे और भी कुछ कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। आप चाहे तो यहाँ से अपनी साइट का प्रीव्यू देख सकते हैं। फिलहाल मैं बिना प्रीव्यू देखे सिर्फ पब्लिश पे क्लिक करके कंफर्म कर देता हूँ। अब यहाँ पे ब्लॉग को देखना कैसे है, तो यहाँ पे आपको मेन्यू पे आना है, सबसे नीचे तक स्क्रॉल करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा व्यू ब्लॉग, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं sample by Abhijeet one dot blogspot dot com, ये साइट ओपन हो चुकी है। तो सैम्पल ब्लॉग नाम से मैंने ब्लॉग बनाया था, सैम्पल कंटेंट लिखा था एज अ टाइटल, और ये जो आप देख पा रहे हैं hello everyone I am Abhijeet, ये सब जो लिखा था ये मैंने एज अ टेक्स्ट लिखा था, जो कि डिस्क्रिप्टिव टेक्स्ट आप लिखते हैं एक ब्लॉग पे, क्योंकि आपका ब्लॉग इतना छोटा सा नहीं होगा, आप तो बहुत ज़्यादा टेक्स्ट लिखिएगा। तो यहाँ पे आप रीड मोड पे क्लिक करके और ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव वे में पढ़ सकते हैं अगर आप कुछ बहुत बड़ा लिख रहे हैं तब। अब आप लोग बोलिए कि यार हमने साइट तो बनाना सीख लिया, लेकिन साइट को भी देखने के बाद
मजा नहीं आ रहा है।
तो मैं आपको बता दूं कि आप इस साइट को और ज़्यादा अच्छे से इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, आप इसमें थीम्स इंस्टॉल कर सकते हैं। अब थीम्स कैसे इंस्टॉल करना है वो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट कर दीजिए, मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना के दे दूंगा।
So that's all for this video. I hope you like this video. Hit the like button, subscribe this channel for more videos. I will see you in the next one. Thanks for watching.